Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. So friends, this video is very important for 22, 23 and 24 batch because there is important news and important updates related to onboarding and joining as well as uh, आपने काफ़ी सारी न्यूज़ सुनी होगी। There is a termination hiring freeze from top MNC and किसी कंपनी में टेन थाउजेंड फिफ्टीन थाउजेंड एम्प्लॉयज़ को यहाँ पर फायर किया जा रहा है। तो इसका एक्चुअल रीज़न क्या है? एंड मैं आप सभी को कह दूं कि चाहे वो यूट्यूब हो या चाहे वो फिर टेलीग्राम चैनल्स हो, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन बताई जा रही है Onboarding से रिलेटेड। आप प्लीज़ ऐसी गलती मत कीजिए, नहीं तो डायरेक्ट Rejection हो जाएगा Onboarding आने के पहले ही या आपकी ज्वाइनिंग के पहले ही। So in this video we will discuss about all the important points and details. Let's start the video. Before starting, channel पे इंपॉर्टेंट वीडियोज है, ज़रूर से चेक कर लीजिएगा। एंड मैं आप सभी को कहना चाहता हूं कि चाहे वो Infosys हो, चाहे वो Wipro हो, चाहे कैपजेमिनी, कॉग्निजेंट, एसेंचर, सारी कंपनी फेजेस में अब यहाँ पर अपनी हा मतलब जो ज्वाइनिंग से उनको कंडक्ट करवा रहे हैं। Infosys की ये चार ज्वाइनिंग डेट आई है, अब नेक्स्ट जनवरी में आने के चांसेस है। अब सबसे बड़ी बात हम आज की इस वीडियो में कर लेते हैं कि टर्मिनेशन और हायरिंग फ्रीज, अब इसका क्या मतलब है। मैं आप सभी को बता दूं, आपने देखा होगा किसी कंपनी में फाइव थाउजेंड एम्प्लॉयज़ को, किसी कंपनी में टेन थाउजेंड या फिर किसी कंपनी में ट्वेंटी थाउजेंड एम्प्लॉयज़ को फायर किया जा रहा है। तो एक्चुअल में ये जो रीज़न है, तो क्या आप Onboarding और ज्वाइनिंग का वेट कर रहे हैं तो क्या यहाँ पर हमारी Onboarding और ज्वाइनिंग नहीं आएगी? No, the main reason is company की demands as per the business requirements और सारी चीज़ें, ठीक है। कंपनी देखिए, आप किसी भी एमएनसी में जाए, मैं आप सभी को सबसे पहले एक चीज़ बता देता हूँ, अपनी स्किल्स पे हमेशा फोकस कीजिएगा, अपना ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है वो बहुत अच्छा रखिएगा, ठीक है। और कंपनी में जो भी आपके मैनेजर्स हैं, एचआर हैं, उनसे आपको यहाँ पर टाइम टू टाइम कम्युनिकेट करना है कि किस टाइप से आपका जो है वो परफॉर्मेंस चल रहा है। और जो कंपनी के अंदर इंटरनल्स एग्जाम्स होती है, ठीक है, उसमें आपको पार्टिसिपेट अच्छे से करना है। और उसमें यहाँ पर और जो आपके प्रोजेक्ट से चलेंगे उसमें आपको यहाँ पर अपना वन हंड्रेड एंड टेन परसेंट देना है, जिससे कि ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम ना हो। और सबसे बड़ी बात, अगर आपका कोई भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, educational डॉक्यूमेंट्स है या फिर कोई भी चीज़ है जो कि कंपनी के रूल्स और रेगुलेशन के अंदर आती है, ठीक है, तो भी आपको ये सारी चीज़ें ध्यान रखना है कि वो आप टाइम टू टाइम फुलफिल करें, मतलब वो सारी चीज़ें आप फुलफिल करें। और एमएनसी ने अगर कोई अपडेट दिया है तो आप उस अपडेट को भी फुलफिल करें। अब ये सारी चीज़ें देखने को जा रही है टॉप एमएनसीज में, जो कि बिग एमएनसीज है। पर अभी मैं बात करूं Infosys, Wipro, Cognizant, Capgemini, Accenture, यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं देखने को जा रहा है। डिले हुई है ज्वाइनिंग में, बाकी ज्वाइनिंग स्टार्टेड हो चुकी है process में। और सबसे बड़ी बात, फेजेस में ऑलरेडी ज्वाइनिंग देखने को मिल रही है। अब सबसे बड़ी बात, ये मैंने क्यों लिख रखा है फेक न्यूज़ और wrong info related to onboarding, इसका मेन रीज़न बताता हूँ आपको। सबसे बड़ी बात, आप अगर कहीं भी देखेंगे तो आपको बोलेंगे कि ये ऑडियो क्लिप सुन लीजिए, सॉरी ये ऑडियो सुन लीजिए, या फिर आप ये वीडियो देख लीजिए, या फिर आपको मतलब डिफरेंट डिफरेंट ऑडियो सुना दी जाएगी और उसमें बताया जाएगा कि आपकी Onboarding मई से जून के अंदर होने वाली है, फिर नेक्स्ट ईयर, या फिर आपकी Onboarding अप्रैल में होने वाली है। देखिए, मैं आप सभी को सबसे पहले कहना चाहता हूँ, we only believe on official update by MNC। अगर किसी भी टाइप का कोई भी अपडेट आता है तो एमएनसी ईमेल के थ्रू कांटेक्ट करती है कैंडिडेट्स को, चाहे वो आपका एग्ज़ाम का सिलेक्शन हो, चाहे वो आपका एग्ज़ाम का Rejection हो, चाहे वो इंटरव्यू का मेल हो, चाहे वो टेस्ट की लिंक हो, ठीक है। तो सबसे बड़ी बात, आपको सिर्फ ऑफिशियल ईमेल पे बिलीव करना है। एंड सबसे बड़ी बात, आपको अगर कोई कहता है कि हम Wipro से हैं, कैपजेमिनी से, कॉग्निजेंट या किसी भी एमएनसी से हैं, आपको पंद्रह सौ रुपये देने हैं या आपको दो हज़ार रुपये पे करने हैं और हम आपको एमएनसी में अंदर process करवा देंगे, अंदर एमएनसी में आपको यहाँ पर एंटर करवा देंगे, ये सारी चीज़ें फेक होती है। एमएनसी कभी भी आपसे कुछ भी चार्ज नहीं करती है, ठीक है। आपको मैं एक सजेशन देना चाहता हूँ जो कि मेरा पर्सनल सजेशन है। कुछ ऐसे व्हाट्सएप ग्रुप होंगे, कुछ ऐसे टेलीग्राम ग्रुप्स होंगे जहाँ पर कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन शेयर हो रही है और जिसमें वहाँ पर आपकी भी इंफॉर्मेशन शेयर हो रही है। अगर एमएनसी ने कोई स्ट्रिक्ट एक्शन ले लिया तो यहाँ पर फिर आपका अगर Onboarding में नाम रहेगा तो वो भी कैंसिल हो सकता है। देखिए, एमएनसी जो है वो यहाँ पर process के हिसाब से चलते हैं, उनके रूल्स एंड रेगुलेशन के हिसाब से चलते हैं। तो ऐसे कोई व्हाट्सएप ग्रुप्स जहाँ पे फेक न्यूज़ स्प्रेड हो रही हो, कोई भी ऑफिशियल मेल के बारे में कहीं नहीं बताया जा रहा है, बस आपको ये बोला जा रहा है आपकी Onboarding आएगी, तो हम कैसे बिलीव करें? वो तो दो लोग कोई भी बात करके बता सकते हैं ना, ऐसे ऐसे थोड़ी नहीं बोलेंगे कि अगर मान लीजिए कोई एचआर बोल रहे हैं Wipro के, तो वो ये थोड़ी नहीं बोलेंगे कि I am the HR of Wipro and I am telling this, okay. तो ऐसा नहीं होता है। We only believe on official mail and official update. और एमएनसी की तरफ से भी बताया गया है कि अगर जब भी कोई आपकी Onboarding आएगी तो आपको दो से तीन वीक पहले या फिर दो मंथ पहले एडवांस में प्रायर नोटिस दे दिया जाएगा। अब Infosys की रिकॉर्डिंग इसमें बता दी कि दो मंथ पहले नोटिस दे दिया जाएगा, वो तो Infosys का तो ये था two to three week prior, ये दो मंथ तो Wipro का था। यहाँ पर ही रिकॉर्डिंग में कंफ्यूजन हो गया। तो ये सारी रिकॉर्डिंग्स पे आपको बिलीव नहीं करना चाहिए, आपको सिर्फ यहाँ पर ऑफिशियल मेल का इंतज़ार करना चाहिए। एंड आपसे अगर कोई भी आपका सुपर सेट आईडी मांगता है, ठीक है, आपसे अगर कोई बोलता है आपका सुपर सेट आईडी शेयर कीजिए या फिर आपकी प्रोफाइल शेयर कीजिए, आपका ये डेटा शेयर कीजिए, बिल्कुल मत शेयर कीजिए। यहाँ पर आपको कोई भी अपनी अपडेट देने की ज़रूरत नहीं है। अगर एमएनसी का कोई मेल आता है, टेंथ की मार्कशीट चाहिए, ट्वेल्थ की मार्कशीट चाहिए, सेम की, अगर Infosys से आ रहा है तो at the rate Infosys dot com ज़रूर होगा यही डोमेन। एंड इसी के साथ साथ at the rate Gmail dot com से जो आता है वो मोस्ट प्रोबेबली फेक्स होते हैं, क्योंकि उसमें कंपनी के बारे में कोई भी इन्फो दे ही नहीं रखी होती। Wipro का होता है तो Wipro के हिसाब से। ओके, तो मैं आप सभी को कहना चाहता हूँ कि कैसे ये कंपनी process में करवा रही है सारी फेजेस में, और यहाँ पर बहुत सारे एमएनसी की ऑलरेडी ज्वाइनिंग चल रही है। तो आप अगर 23 और 24 batch हैं तो आप सभी के लिए एक सजेशन है कि हायरिंग फ्रीज नहीं होने वाली है, हायरिंग्स ऑन गोइंग है, धीरे धीरे अपकमिंग मंथ में हायरिंग आने के चांसेस हैं। बाकी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप जिस टाइप से अभी तक आपने यहाँ तक आने के लिए बहुत मेहनत करी है, काफ़ी आपने स्ट्रगल भी करा है, सेक्रीफाइस दिया है, तो सबसे बड़ी बात आपको अपनी स्किल्स पे ध्यान देना है और अपने हिसाब से काम करना है। ओके, सो यहाँ पर ऑफिशियल अपडेट का वेट करते हैं। Thanks for watching the video.